Hello friends, welcome to EveryExam Trick. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि इकतीस अगस्त को नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन का पेपर होने वाला है और इससे संबंधित वीडियोस भी मैं लगातार अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर रहा हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर कौन-कौन सा document वहां पे लेके जाना है एग्जाम सेंटर पर और एग्जाम सेंटर पे कौन-कौन सा प्रोसेस होने वाला है दोस्तों। और यदि आपने किस जो है document को छोड़ दिया तो आपको प्रवेश करने की अनुमति नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके एग्ज़ाम से संबंधित, क्योंकि यदि आपने कोई भी document मिस किया या कोई भी एसेंशियल चीज़ मिस किया तो आपको जो है एग्ज़ाम देने में जो देने की अनुमति नहीं मिल जाएगी, मिल पाएगी और आपको जो है वहाँ से भगा दिया जाएगा। तो दोस्तों, आपको ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपके सभी document मिल सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले मैं प्रोसेस के बारे में बताऊंगा कि वहाँ पे क्या कौन-कौन सा प्रोसेस आपके साथ होने वाला है। उसके बाद ये चीज़ें बताऊंगा दोस्तों कि कौन-कौन सा document आपको वहाँ पे लेके जाना है। तो दोस्तों, उससे पहले यदि आप नए हो मेरे यूट्यूब चैनल पे तो तुरंत यूट्यूब चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लीजिए। मात्र एक सेकंड का समय लगेगा दोस्तों सब्सक्राइब करने में। इस चैनल पर, इस यूट्यूब चैनल पर मैं लगातार अपने आपकी नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन से संबंधित वीडियोस बना रहा हूं और उसी की तैयारी करा रहा हूं। दोस्तों, ये सभी वीडियोस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पे आधारित हैं और दोस्तों मैं यहां पे करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी लेके आ रहा हूं। आज मैंने जो है पुस्तकें और लेखक से संबंधित क्वेश्चन भी अपलोड किए हैं। तो दोस्तों, ये सभी क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके, आपको मेरे प्लेलिस्ट में ये सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, तुरंत सब्सक्राइब करिए मेरे यूट्यूब चैनल को और लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा दोस्तों अधिक लोगों के पास, क्योंकि अधिक लोग इसी कन्फ्यूजन में हो हैं कि जो है कौन सा document जाएंगे तो एग्जाम सेंटर से उनको भगा दिया जाएगा तुरंत। तो दोस्तों, अब प्रोसेस के बारे में आइए जानते हैं कि क्या-क्या प्रोसेस होने वाला है वहाँ पे एग्जाम सेंटर पे आप जाएंगे तो। तो दोस्तों, वहाँ पे थर्मल स्क्रीनिंग कराई जाएगी। आपके जो नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन की तरफ से यह बात कही जा रही है कि थर्मल स्क्रीनिंग आपकी कराई जाएगी। तो थर्मल स्क्रीनिंग में ये होगा दोस्तों कि आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा। वहाँ पे थर्मल स्क्रीनिंग के द्वारा आपके टेम्परेचर को चेक किया जाएगा। यदि आपका टेम्परेचर ठीक है तब तो आपको अनुमति मिलेगी। यदि आपको बुखार है, आपका टेम्परेचर अधिक है तो आपको वहाँ से भगा दिया जाएगा। ये कन्फर्म है दोस्तों। यदि आपका बुखार, आपका टेम्परेचर जो है लेवल में नहीं है तो आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। और दोस्तों, इससे पहले एग्ज़ाम सेंटर में जाने से पहले आपको अपने टेम्परेचर को ज़रूर चेक करा लेना है। यदि आपका टेम्परेचर, यदि आपको बुखार उखार है तो आप तुरंत जो है दवाई ले, दवा ले सकते हैं ताकि आपका टेम्परेचर मेंटेन हो सके। क्योंकि दोस्तों जानते हैं कि बुखार भी एक प्रकार का कोविड का लक्षण है। कोविड है नहीं, ये कन्फर्म नहीं है, लेकिन उसका लक्षण है। तो इसलिए आपको ये सावधानी ज़रूर बरतनी है कि अपने टेम्परेचर को चेक करा लेना है, उसके बाद टेम्परेचर मेंटेन हो जाए उसके बाद ही जाना है एग्ज़ाम देने। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये भी बात की जा रही है कि वहाँ पे सर्जिकल फेस मास्क जो है एग्ज़ाम सेंटर पे उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है दोस्तों, सर्जिकल फेस मास्क उपलब्ध कराया जाएगा। तो दोस्तों ये थे प्रोसेस के बाद। और दोस्तों आइए जानते हैं कि कौन कौन सा आपके एग्ज़ाम में document ज़रूरी है और किन किन document को आपको लेके जाना है। तो दोस्तों आपको admit_card तो लेके जाना ही है, तो जानते ही हैं admit_card के में ही जो है आपका ई पास दिया गया है। तो दोस्तों ई पास सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और वह admit_card में ही है, तो साथ साथ चला जाएगा। तो ई पास से होगा क्या दोस्तों कि आप जहाँ भी जाएंगे एग्ज़ाम देने, यदि वहाँ पर लॉकडाउन है तो वहाँ का प्रशासन आपको एग्ज़ाम देने से नहीं रोकेगा, क्योंकि आपके पास वह पास है, आपको किसी भी अन्य प्रकार के पास की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस पास की यह पास ही आपके लिए सफिशियंट है। दोस्तों यह पास जो है 30 अगस्त से 1 सितंबर तक मान्य रहेगा। इसका मतलब यह है कि आप तीस सितंबर तीस अगस्त से 1 सितंबर के बीच जो है इस पास के द्वारा आप किसी लॉकडाउन वाले शहर में जा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आप निजी वाहन से जा सकते हैं, आप मोटरसाइकिल से जा सकते हैं, कोई भी वाहन का प्रयोग कर सकते हैं आप। आपके पास पास जो है यही आपका पास है, आपको कोई नहीं रोकेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दूसरा है कि आपको आधार कार्ड लेके जाना है, तो Aadhaar card, PAN card, voter ID, password या डीएल लाइसेंस कुछ भी हो आपके पास तो आप लेके जा सकते हैं। लेकिन सबसे ज़रूरी ये है कि यदि आपके पास आधार कार्ड होगा तो आधार कार्ड ही लेकर जाइए, क्योंकि उसमें फ़ोटो रहता है और वहाँ और जो है वो आपके जो है फॉर्म में भी फिल करते हुए उसका नंबर फिल हुआ है। ठीक है दोस्तों, आधार कार्ड ज़रूरी है, आधार कार्ड नहीं है तब अन्य चीज़ें लेके जाइएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दो फ़ोटो ज़रूरी है कि दो फ़ोटो आपको लेके जाना ही जाना है। ये ये वहाँ पे लगेगा कि नहीं लगेगा यह कंफर्म नहीं है, लेकिन आपको दो फ़ोटो रहना चाहिए आपके पास में, ताकि कहीं ज़रूरत पड़ जाए तो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद वो जो है सबसे ज़रूरी बात यह है दोस्तों कि आपको फेस मास्क ज़रूर पहन के जाना है। वहाँ पे मिलेगा सर्जिकल फेस मास्क मिलने की बात कही जा रही है, लेकिन आपको अपने तरफ से फेस मास्क ज़रूर लेके जाना है दोस्तों। उसके बाद ग्लव्स, हाथ में जो दस्ताना होता है उसको भी पहन के जाना है। वो जो दस्ताना मेडिकल मेडिकल ग्लव्स होता है ना, उसको पहनना है आपको। ठीक है दोस्तों, मेडिकल ग्लव्स को पहनना है। उसके बाद हैंड सैनिटाइज़र को भी लेके जाना है दोस्तों, पचास एम एल का एक कन्फर्म है दोस्तों। और इसको जो है पूरी तरीके से बताया गया है कि ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो आप हैंड सैनिटाइज़र पचास एम एल का ज़रूर लेके जाइएगा, क्योंकि ये तीन चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस कोविड माहौल में। यदि एग्ज़ाम हो रहा है तो ये तीन चीज़ें लेके जाना आपके लिए ज़रूरी है। और यदि यहाँ पे चीज़ें नहीं रहेंगी तो आपको तुरंत बाहर भेज दिया जाएगा, फिर आपको जाके ख़रीदना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ें रहनी ज़रूरी है। और दोस्तों एक पेन ले लीजिएगा आप, ताकि रफ कार्य करने के लिए आपको आसानी हो। ठीक है दोस्तों, ये थे ज़रूरी चीज़ें जो आपके एग्ज़ाम में जाने से पहले आपको लेके जानी है। यदि आप इनमें से किसी भी चीज़ को मिस करेंगे तो दोस्तों आपको एग्ज़ाम सेंटर से भगा दिया जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ें लेके जाइएगा, इसके सिवाय कुछ नहीं लेके जाना है। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तुरंत करिए दोस्तों। और उसके बाद शेयर करिए वीडियो को, लाइक करिए, कमेंट करिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, मिलेंगे अगले वीडियो में। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.